आप नज़र डाले अगर मसालों के अंदर तो मसालों में आज धनीय में तेजी देखने को मिल रही है धनीय के अंदर आज खरीदारी है नीचले सरो पर बाजार एक बार फिट से उठते हुए नज़र आए है नवंबर वायदा की अगर बात करें तो नवंबर वायदा 8000 के उपर निकल चुका है तो यानि की ब्यासी सो के स्कर अब एक्पेक्टिड है कि धनिये के अंदर देखने को मिल सकते हैं धनिये के अंदर भी अगले वायदा में आप खरदारी करके चल सकते हैं 7940 के आसपास मिले या 7900 के आसपास तो इस लेवल के अंदर आप इसमें खरदारी के दनिती बना सकते हैं आट 700 का एक्स्टो क्रोस लगाकर उपर में 1200 के टार्गेट की इसमें बाइंग करके चला जा सकता है महीं दनिये के साथ अगर बात करें हल्दी की तो हल्दी में आज उपरी सरोपर गिरावट है हल्दी के अंदर उपरी सरोपर बिक्वाली देखने को मिल रही है नवंबर वायदा में 0.5 फिसद के आसपास यानि 7 फिसद बाजार लुड़क चुके हैं तो हल्दी में जबरदस गिरावट आई है क्योंकि बाजारों में मांग अभी फिलाल निकलती हुई दिखाई नहीं दे रही कैस्टीवल सीजन की एक डिमांड जो एक्सपेट की जा रही थी वो फिलाल बाजारों में भी लोटी नहीं है तो अभी बाजार नीचे जा सकता है चोहत्तर सो से अगर लेवल टोडता है तो तो तेहत्तर सो साथ तक नीचे गिर सकता है उस लेवल के उपर खरदारी करके चला जा सकता है पापी से बाजार पिछत्तर सो से शेत्तर सो तक आता हुआ दिखाई दे सकता है वहीं बात जीरे की करें तो जीरे में भी उपरी स्तरों पर विक्वाली है जब तक 15,000 के उपर जीरा सस्टेन नहीं करता तब तक इसमें लंबी केजी फिलाल बनती हुई दिखाई नहीं दे रही झाल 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 झाल